सो हाई गाइस चलते हैं हम आपको जवलपुर की बड़ी खेरमाई का दर्सन कराते हैं और वहां सब कुछ आपको विजिट करवाते हैं कि कैसे कहा जाना होता है सो गाइस आप देख सकते हैं उसका मेन गेट है हम यहाँ पास कुछ नारियल ले रहे हैं जिस्ट यहाँ पास बाहर हम चपल जूता जो भी पहने हैं हम वहाँ पे उतार देंगे यह हमने उतार दिया है अब हम नारियल पैक करवा रहा हैं नारियल पैक बने के बाद हम चलते ह अंदर आपको पूरा बिजिट दिखाने वाला हो तो वीडियो में पूरी बने रही है और माता ती का दर्सन जरूर कीजिएगा सो गाइस हमने जूता चपल उतार दिया है और नारियल भी पैक करवा लिया चलते हैं परडाम करते हैं और चलते हैं अंदर की और आपको करवाएंगे आज बूड़ी खेर बड़ी खेरमाई जवलपूर का सो गाइस चलते हैं आप देख सकते हैं साइड में यहां कुछ दुकान में आप टैट्वी बनवा सकते हैं माता जी का अब अभी तो कम भीड़ है क्योंकि अभी दो बाहर का टाइम है क्योंकि थोड़ी हो रही है अब लाइन में खड़े होते हैं हम आपको दिखाएंगे आगे के लिगारियम लगने के पाद माता जी का दर्षान का प्राप्त करने को मिलता है अब माता जी का अभी नम्बर लगने वाला है, तो guys, आप देख सकते हैं, यहां से जाके, वहाँ तक, फूरी नाइल लगी हुई है, एबम अंदर भी लाइन लगी हुई है, जो कि वहाँ पास हमें जाना है, यहां से बहुत डूर है, एबम पीछे भी आप देख सकते हैं, तो guys, बस कुछ इच़ड में हम अंदर प्रिविस करने वाले सुगाश देख सकते हैं आप यहां का दरवाजा इबन अंदर का आप कुछ भी देख रहा होगा आपको दूर से आप देख सकते हैं कभी इस फिल्हाल आदे घंटे के बाद हम लोग अंदर के वेज़ कर चुते हैं जो कि अभी भी कुछ टाइब लगीगा जो कि अंदर को अंदर का आप कुछ दो कदम और वसम पहुंचने वाल का देख सकते हैं जलते हैं जाये मातारानी जयाए जयाये माताराणी तो चलते हैं मा के चलनों का अशिरबाद लेते हैं जयाय मातारानी अबार्टी तो गाइस हमने वहाँ पास कुछ फोटो सूट किये हैं जो कि आप देख सकते हैं तो गाइस हमने फोटो लेने के बाद हमने बाहर गेट से निकल आये थे निकलने के बाद हम डायरेक्ट हम अपने रूम की ओर आ गए थे आपको यह ब्लॉग अच्छा लगओ अगर अच्छा लगओ तो वीडियो को लाइक करें चैनल को कर दें सस्क्राइब बिलाकें दी प्रेस और मिलते हैं हम आपको जै मतारानी की जै मतारानी की